दुनिया की हलचल पर पैनी नजर, पड़ताल दुनिया भर की। देखिए, जुड़िए ताकि मिले सही नजरिया, जानने और खोजने का, समझने का कि क्या चल रहा है आसपास और सात समंदर पार। आखिर हम हैं ग्लोबल सिटीजन। नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर padtal duniya भर की। विश्व के मानचित्र में बहुत तेजी से जो घटनाक्रम बदल रहे हैं उसमें एक यूरोप है जहां पर सबकी निगाहें हैं। हमने देखा पिछले दिनों जर्मनी में चुनाव हुआ, वहां पर 16 साल से सत्ता पर आसीन मार्केल इस समय बाहर जा चुकी हैं, सत्ता बदल रही है और उसी के साथ साथ उनके इर्द गिर्द जो पूरी छाप पड़ी, जिस तरह से चुनाव हुए और पूरे यूरोप में जो स्थितियां बदली हैं, उन पर बात करने के लिए हमारे साथ इस समय है प्रबीर पुरकायस्थ। प्रबीर, हम आपसे जानना चाहेंगे कि जिस तरह से जर्मनी में चुनाव हुए, वहां पे चीज़ें बदली हैं, ऐसे में हमने देखा है कि ब्रिटेन एक अपनी स्थिति है, नेटो को लेकर तमाम बहस चल रही है, ख़ासतौर से जिस तरह से आकुस आया जिसमें ऑस्ट्रेलिया की भूमिका बढ़ी है, ये जो पूरा का पूरा घटनाक्रम है, आकुस के बाद नेटो का भविष्य क्या होगा, यूरोपियन यूनियन कहाँ खड़ा हुआ है, ये सारी जो चीज़ें हैं इनको आप कैसे देख रहे हैं और इनका क्या, इनकी क्या प्रासंगिकता आपको लगती है?
देखिए, यूरोप का प्रासंगिकता की जो बात अब कर रही है वो नेटो का जो भूमिका रहा दुनिया में कि ये america के साथ मिलके इन देशों दुनिया पे अपना कब्जा जमाना चाहा। पहले पहले जो कोल्ड वार कहते हैं सोवियत यूनियन के साथ था, और उसके बाद सोवियत यूनियन में जब वहाँ पर सोशलिज्म का पतन हुआ और उनकी जो और इर्द गिर्द जो देश थे वो उस अलग रास्ते में चलने चाहे, चलना शुरू किया। इसके बाद नेटो का एक दुनिया भर में एक क्या कहते हैं सिपाहीगिरी करना, पुलिसिंग करना उनका एक रोल बन रहा था, जिसके तहत वो Afghanistan आए, इराक में घुसे, इत्यादि इत्यादि। अब जो है, क्योंकि america कह रहा है कि चीन ही हमारा मुख्य प्रतिद्वंद्वी है, तो इसीलिए उनका भविष्य लग रहा है कि यूरोप से उनकी निगाह इस वक्त चीन की तरफ जा रही है। तो अगर ये होता है तो यूरोपियन यूनियन का क्या हसर होगा, नेटो को क्या, किस रास्ते में नेटो जाएगा, ये सवाल खड़ा है। इस पे यूरोपियन यूनियन में और एक क्राइसिस भी है, क्योंकि यूनाइटेड किंगडम अभी यूरोपियन यूनियन से बाहर हो चुका है, तो उसके जो ट्रेड जो था वो america के साथ भी काफ़ी है।
जी।
वो america का और करीब जाना चाहते, मिलिटरीली भी, जो आपने आकुस में आपने देखा, और ट्रेड के तरफ से, से भी trade war भी एक तो नॉर्दर्न आयरलैंड को लेके यूरोपियन यूनियन के साथ इनका हो रहा है।
जी।
ये सब देखते हुए जो आपने कहा सही है कि यूरोप में एक क्या कहते हैं रस्साकसी चल रही है और एक अस्थिरता भी है कि कौन सा देश किधर जाएगा।
काफी रस्साकशी चल रही है,
तो अगर नेटो की भविष्य देखे तो दुनिया के बारे में एक बार सोचिए, लगता था कि नेटो ही दुनिया का सेंटर ऑफ ग्रेविटी है। क्यों? क्योंकि अटलांटिक की दो पार, यूरोप एक तरफ, एक तरफ अमेरिका, ये दो मिलके दुनिया को चलाएंगे। अब जिस तरह से इकोनॉमिक भारसाम्य भी बदल रहा है, उसकी जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी एशिया की तरफ शिफ्ट कर रहा है, ख़ासतौर से चीन, आपका South East Asia, South Asia, West Asia, इन सब चीज़ों को अगर आप देखें तो यूरेशिया जो दुनिया का इकोनॉमिक सेंटर हुआ करता था सदियों से, वो क्या फिर वापस आएगा? तब वेस्टर्न यूरोप और अमेरिका का क्या रोल होगा दुनिया में, ये कितनी बदलेगी, ये सवाल है। और मत भूलिएगा, इस वक्त यूरोपियन यूनियन के सामने ये भी सवाल है, सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर उनका चीन है, अमेरिका नहीं।
जी जी। तो ये जो ये जो इक्वेशन है कि चीन पे जो निर्भरता है व्यापार की, भाई अमेरिका पूरी कोशिश कर रहा है, आकुस को हमने देखा जिस तरह से उन्होंने बनाया कि निशाने पर चीन रहे, लेकिन यथार्थ में अभी दिखाई दे रहा है कि यूरोपियन यूनियन का बिगेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर चीन है। तो इसमें जो दोनों के बीच का तालमेल है वो कैसे होगा और इसमें कहाँ खड़ा होगा ये जो नए गठबंधन बने हैं और जो पुराना गठबंधन है वो?
मैं इसको गठबंधन नहीं कहूँगा, यूरेशिया की एक इकाई तो है ना, एक कॉन्टिनेंट के पार्ट है एक हिसाब से। अगर आप देखें तो यही दुनिया का सेंटर ऑफ ग्रेविटी था इकोनॉमिकली सदियों से, है ना। तो अमेरिका काफ़ी दूर है, यूरोप एशिया के नज़दीक है, उसका साथ लगा हुआ है। तो एक तो इक्वेशन जो इस तरह से आती है, ख़ास तौर से अब बेल्ट रोड इनिशिएटिव से चीन से लेकर हामबुर्ग तक रेल लाइन है, तो ये जो है इन सब चीज़ों से ट्रेड की भी अलग-अलग पहलू निकल रहा है। वो ज़्यादातर यूरेशियन ट्रेड जो है यूरोप की बढ़ेगा, और रशिया के साथ ये भी संबंध है गैस की। तो आज के तारीख पे आप जैसे कोल कोयला के संकट आप देख रहे हैं दुनिया में है, हमारे यहाँ भी है, तो अब गैस जो है वो उसकी भी संकट चल रही है, उसकी भी कमी है, उसके भी दाम तिगुना हो चुके हैं। तो रूस और यूरोपियन यूनियन में गैस के संबंध भी है, नेचुरल गैस रूस से आता है।
हम्म
तो ये सब देखते हुए एक नेचुरल इकोनॉमिक जोन कह सकते यूरेशिया बनने बन, बनना शुरू किया है।
हम्म
और इसमें america के प्राथमिकता इसीलिए भी ख़त्म है, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद america सबसे ज़्यादा उत्पादन करता था दुनिया में, आज नहीं, आज काफ़ी पीछे है। तो इसको देखते हुए दुनिया को रिकन्फिगरेशन की जो हो रही है बात, इस पे यूरेशिया की जो भूमिका होगी, क्या यूरोप उसके बाहर होके अटलांटिक की ओर देखेगा या यूरेशिया की ओर देखेगा, ये सवाल है। और मैं समझता हूँ इसका नेचुरल जो कोर्स है यही है कि यूरोप एशिया की नज़दीक आएगा और यूरेशिया के इकोनॉमिक संबंध बढ़ेंगे, यही भविष्य है।
हम्म। जब आप कहते हैं कि यूरोप एशिया के नज़दीक आएगा तो इसमें तो प्रमुख भूमिका चीन की होगी,
चीन के रूस को भी नज़रअंदाज मत करिएगा, क्योंकि इस वक्त एनर्जी और आप बिजली की इसीलिए मैंने जिक्र किया,
और जो खास तौर से नॉर्थ सी गैस वाला भी एक मुद्दा है,
नॉर्थ सी, जो नॉर्थ सी गैस तो करीब करीब काफ़ी विलुप्त हो चुका है। एक्चुअली नॉर्थ गैस जो आप कह रहे हैं नॉर्थ सी पाइपलाइन है जिसके ज़रिए रूस से गैस आ रहा है यूरोप में।
पाइपलाइन। जी।
तो ईयू का मुख्य गैस का स्रोत जो है ये तो आपका आएगा वेस्ट एशिया से एलएनजी बन के, ये तो रूस से आएगा पाइपलाइन से। और यही चीज़ यूरेशिया यूरेशिया को जोड़ रहा है धीरे धीरे, क्योंकि ईरान की गैस भी आएगा। तो यूरेशियन लैंड मास जो है उसमें एनर्जी फ्लोज बढ़ेंगे। तो इसको देखते हुए मुझे नहीं लगता कि जो वह america की ओर जो उसकी रुझान पहले थी यूरोपियन यूनियन की, वो इस वक्त जो है उस तरह से चल पाएगा। धीरे धीरे वो उसका रुख जो है एशिया की तरफ होएगा, इसीलिए कि इकोनॉमिक भविष्य यूरोप का ही है, खास तौर से यूरोपियन यूनियन।
तो क्या इसी वजह से आकुस को बनाया है और ऑस्ट्रेलिया को america यूज़ कर रहा है इस पूरे संदर्भ में? क्योंकि जैसे हमने अपनी बात शुरू की थी नेटो के बारे में, तो नेटो की जो भूमिका थी, Afghanistan भी हमारे सामने ही है अभी, जिस पे आपसे चर्चा करनी है। तो ये दोनों के बीच का जो कॉम्बिनेशन है, आप जो स्थिति आ रही है कि आर्थिक हित दूसरी जगह खड़े हैं, america के सैन्य हित दूसरी जगह खड़े हैं,
america क्या कर रहा है, क्यों कर रहा है, उसको विस्तार से एक बार फिर अलग से चर्चा करनी पड़ेगी, क्योंकि क्या आकुस उनके वाकई में सिर्फ सामरिक एक रुझान है चीन को एक कोने करने को कॉर्नर करने के लिए ऑस्ट्रेलिया को साथ मिलके, या Afghanistan से हार के बाद उनको कुछ और करना था कि हम अभी भी हैं मैदान में, ये कहने के लिए।
क्योंकि आपको से तो उनके नेटो के पार्टनर फ्रांस भी नाराज हैं।
ये नहीं, वो तो इसीलिए कि उनके सबमरीन नहीं खरीद के उन्होंने निकाल के और अपना सबमरीन बेच रहे थे, तो उसके तो वो भी नाराज़गी है। क्या और कोई नाराज़गी है? मुझे तो नहीं लगता फ्रांस की और कोई नाराज़गी थी। यही था कि हमारे सबमरीन को इन्होंने ऑस्ट्रेलिया से निकलवा निकाल दिया और अपना सबमरीन बेच रहे हैं, ये तो घर की झगड़ा जो है काफ़ी बाहर आ गई है। तो ये जो है व्यापारिक और स्ट्रेटेजिक चीज़ अलग अलग है।
हम्म।
फ्रांस की इस बात से कोई ये नहीं था, इंतराज नहीं था कि वो चीन को कोने में करे, क्योंकि वो पहले भी साउथ china सी में america के साथ जाने के लिए तैयार था। तो वो मैं अलग इसको रखना हूँ।
जी।
आपका सवाल है क्या america का दृष्टि यूरोपियन, यूरोप से एशिया तक पहुँच रहा है, बदल रहा है क्या?
जी।
कुछ हद तक हाँ, पर यूरोप को छोड़ नहीं सकता america. तो इसीलिए उसका क्या संबंध होगा, इसीलिए आज की चर्चा है कि यूरोप का क्या रवैया होगा इसमें, और चीन को कोने में करने के लिए अगर ऑस्ट्रेलिया को पकड़े, ऑस्ट्रेलिया बहुत छोटा सा मुल्क है इस हिसाब से, ये आर्थिक रूप से और दूसरे रूप से ऑस्ट्रेलिया की कोई उस तरह की ताकत है नहीं। तो यूरोपियन यूनियन अभी भी बहुत बड़ा पार्टनर है america का, उसका भविष्य क्या होगा, नेटो का भविष्य क्या होगा, america के लिए उसकी अहमियत अभी भी ऑस्ट्रेलिया से कई गुना ज़्यादा है। तो ये हमारे इसको
तो ये समीकरण और ये अभी दांव पेच चलते रहेंगे इस पूरे के पूरे इलाके में।
और इकोनॉमिक भविष्य जो यूरोप का है उसको देखते हुए मुझे लगता है उसका रुझान रूस और चीन के साथ इकोनॉमिक संबंध बढ़ाने में रहेगा और उसका सामरिक भारसाम्य पे उसका क्या असर पड़ेगा वो देखना पड़ेगा।
प्रबीर, ये बताएँ कि फिर Afghanistan लाइमलाइट में है, चर्चा में है, जिस तरह से अमरीकी अधिकारियों के साथ साथ तालिबान की मीटिंग हुई, वहाँ के जो प्रतिनिधि थे उनकी, और इस मीटिंग को बहुत कॉर्डियल बताया गया। यह भी कहा गया america की तरफ से कि आगे का रास्ता खुला है। ये भी कहा गया कि हम सिर्फ शब्दों पे नहीं जाएंगे, तालिबान के एक्शन पे जब तक एक्शन दिखाई देगा उस पे हम बात करेंगे। और ये जो मीटिंग है, इसका क्या असर आपको दिखाई देता है, क्या पृष्ठभूमि है?
देखिए, एक बात तो यह है कि america इस चीज़ को एक्सेप्ट धीरे से करना शुरू किया है कि तालिबान Afghanistan में जीत चुका है। ये तो हकीकत है, हकीकत से तो भाग नहीं सकता कोई। तो तालिबान चाहे वो उनको पसंद हो ना पसंद हो, वो जीत चुका है और अभी भी उनको वहाँ से कुछ लोगों को निकालने की ज़रूरत है, उनके लिए बातचीत की ज़रूरत है। और ख़ास तौर से अगर Afghanistan को न्यूट्रलाइज करना है, वो चीन की तरफ ना जाए और किसी तरह ना जाए करना है, तो उनके साथ एंगेज करने की ज़रूरत है।
मतलब अपने हित जो हैं वो भी देखने हैं।
उनके जियो स्ट्रेटेजिक हित तो है ही ना वहाँ उस रीजन में। तो Afghanistan बिल्कुल अगर दूसरे तौर ओर चला गया तो उनके लिए अच्छा नहीं होगा, उनका इतना तो उनकी भी समझदारी है। सवाल ये है कि Afghanistan पे इनके दबाव क्या है कि उन, वो उस वक्त उनकी ट्रेजरी पे कब्जा कर रखे हैं, उनके पैसा Afghanistan के नौ टेन दस बिलियन डॉलर वो उनकी ट्रेजरी में है। आईएमएफ की जो पैसा आना है वो भी उनके एक हिसाब से उनके इशारे से चलेगी। तो Afghanistan
तो सारी जो सारी जो पैसे हैं, सारी मुट्ठी america ने बंद कर रखी है अभी।
बंद कर रखी है और अब ये कह रहे हैं कि हम कुछ कुछ आपको देने के लिए तैयार हैं, पर ये नहीं कहा humanitarian aid देंगे, ये नहीं कहा आपको पैसे पे हम आपका अधिकार देंगे, ये नहीं कहा। तो अभी भी Afghanistan के पैसा america के कब्जे पे है, उसके कोई बात नहीं हुआ इसमें। इन्होंने कहा humanitarian aid हम आपको देंगे, तो हम आप हमारे ऊपर डिपेंडेंट हो जाइए, ये बातचीत चल रही है। और ये भी कह रहे हैं कि आप भविष्य में क्या करेंगे विमेंस इश्यूज़ पे और इश्यूज़ पे, इस पे हम निगाह रखेंगे। ये बात सऊदी को क्यों नहीं कहते? सऊदी अरेबिया में ये चीज़ें तो है, तो वहाँ क्यों नहीं कहते? तो ये तो उनकी डायरेक्ट हिपोक्रेसी है, दोगलापन है कि ये Afghanistan पे जो लागू करना चाहते हैं, बहुत जगहों पे वो लागू करने के लिए कोई बातचीत करने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि वहाँ से तेल आता है, वहाँ से पैसे आते हैं, फलाना धमाका, उनको अस्त्र शस्त्र बेच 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 बेचते हैं। तो ये देखते हुए इन सब चीज़ों को थोड़ी सी क्या कहते हैं, should be taken with a pinch of salt, कि ये america की ये स्वीकृति है कि Afghanistan से हमें बातचीत करनी पड़ेगी। पर ये बात नहीं आया कि Afghanistan से एक नॉर्मलसी कायम करनी पड़ेगी। नॉर्मलसी तभी होगी जब उनकी ट्रेजरी पे वो कहें कि हाँ ये ट्रेजरी हम आपको वापस करने के लिए तैयार है, आपके पैसे हैं। जब तक वो स्वीकार नहीं करेंगे तब तक मान के चलना पड़ेगा। तो ये राजनीतिक दांव पे चल रहा है, पर अभी भी बैर भाव Afghanistan से पूरी तरह से है और वो चाहते हैं युद्ध तो हम हार गए, पर फिर भी आप आत्मसमर्पण करें,
हमारी हमारा हमारा हमारी जो है हेकड़ी बनी रहे या हमारा दबदबा बना रहे।
फिर भी आप हमारे सामने आत्मसमर्पण करें, क्योंकि दुनिया की बागडोर, पैसे की बागडोर हमारे हाथ में है। ये मुख्य।
और निश्चित तौर पे तालिबान के लिए भी बहुत बड़ा सवाल होगा पैसे और आगे देश चलाना।
बिल्कुल यही दबाव उन पर है, क्योंकि उस इस वक्त उनके पास पैसे नहीं है, खाने के सामान नहीं, सामग्री नहीं है, तेल गैस की उनकी ज़रूरत है, हालांकि ईरान से उनको कुछ मिल रहा है। तो ये सब चीज़ें उनके लिए अहमियत रखती है, क्योंकि इस वक्त उनको देश चलाना है।
जी। प्रबीर, इससे ऐसा लगता है कि अभी Afghanistan, यूरोप, एशिया और america के बीच जो कुछ भी चल रहा है, इसमें बहुत से नए चीज़ें सामने आ रही हैं, आर्थिक और सामरिक हित टकरा रहे हैं, या यूं कहिए कि नए डायमेंशन पा रहे हैं। लेकिन इसमें कम से कम ये साफ है कि Afghanistan और Afghanistan में तालिबान की सरकार है, यह मानने के लिए america हो या भारत हो, इनका जो पॉलिटिकल नेतृत्व है वो कम से कम यह स्वीकार करने तक पहुंचा है। निश्चित तौर पे हमें नज़र बनाए रखनी होगी, आगे देखना होगा कि ये जो सारे समीकरण हैं किस तरफ बढ़ रहे हैं। शुक्रिया।